पटना में एक बड़ा हाथसा हो गया है इस हाथसे से काफी देर तक हड़कम पोरफरा तफरी मची रही आपको बता दे कि पटना में बंब विस्पोच हुआ है दरसल दो बच्चे गेंद समझ कर जिसके साथ खेल रहे थे वह गेंद नहीं बंब था अचानक बंब विस्पोच हो गया इस हाथसे में एक बच्चा गंभी रूप से खायल हो गया आपको बता दे कि पात साल का पवन और तीन साल का रोहन अपने घर के पास तीन बजे के करीब खेल रहे थी पास ही में कूडे का धेर है खेलने के दुरान महीं से दोनों बच्चों को देशी बं मिल गया जिसे वो गेंद समझ बैठी अचानक यह बं ब्लास्ट हो गया इस घटना की जानकारी मिलते ही परिवार के लोग भागते हुए अस्पताल पहुंचे दोनों बच्चों में पवन गंभी रूप से खायल हुआ है उसके चेहरे को काफी नुकसान हुआ है जरूरत पढ़ने पर बहतर इलाज के लिए उसे गुरु गोविन सिंग अस्पताल से पी एम सी एच भेजा जा सकता था है जबकि रोहन को कम नुकसान हुआ है वो मामनी रूप से घायल हुआ है इस घटना की जानकारी मिलते ही खांजी कला थाना की पुलिस मोके पर करें को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घटने वाल